हेलो वरीबड़ी स्वाग है थे सभी का एक और नई वीडियो में और आज हमारे साथ है तो वन एन ओनली मोटार गोड इन टोप 100 साइकल प्रिडेटर गाईज ये करेंटली 48 है इन दे वर्ल्ड में और मैं इनके पास गया मैंने इन से बात करी क्योंकि अजे मोटार प्लेयर बहुत दिनों से मुझे भी एक मोटार डेक के तलाश थी और ये मोटार डेक गाईज मोटार माइनर बेट ये काफ़ी ज्यादा अच्छे जह कहलते है इसमें पर एक चेंज करते हैं जैप की जगे कभी-कभी हो स्नोबन यूस करते है तो देखते हैं कुछ टीप सें ट्रिक मैच में विया अगेंस ये टेनिस्टो प्रो काईज ये सबसे बेस्ट विजाड प्लेयर है टॉप लेडर के टॉप टैन लेडर में रहते हैं ओल्मोस्ट एवरी टाइम और सबसे पैस जैंट स्केलेटन होग रेडर प्लेयर में उल्रेडी इनकी उपर दो वीडियो बना च चार रिप्लेज शेयर किये मैं आपके साथ उनकी भी टिप्स एं ट्रिक शेयर करूँगों रिप्लेज में किसके अगेंस्ट कैसे खेलना है इस मैच में देखते हैं प्रिडेटर देनिस्टो प्रो के अगेंस्ट कैसे खेलते हैं नाइट सेकल कर दिया है बैट्स के साथ त डेटाउट करा लिया है यहां पर हमने द्रिस्टाई विजड विजड के प्लेशमेंट है स्क्तितल स्ट्रीण की यह बुख्त बड़ा फन हुख अज्ँक काफी फेले से रिस्ट पेले से और इसीली जो होग रेडर इसीली मर जाएगा without any other troop खाली चार एलिक्जर की मोटार आपको वह वाली position रट लेनी है जैसे आप मैंने आपको टेसला की पर यह पोजिशन बताई थी वैसे ही आपको होग रेडर की position रट लेनी है यह वाली देखो दोनों टावर इसीली उसे डेमेज दे रहे हैं और होग रेडर डेड यहाँ पर बॉम की वज़े से हमारी जो है मोटार को थोड़ा सा टेमेज मिला पर स्टिल हम अभी भी डेमेज लीड में आगे हैं गाईस डेंच्टर हो परो नहीं लोग कर दिया हम अपनीकर पार बार शाीकल में अगर व करते अगर वा एक औरा फा्यवी करते हैं मोटा फ्री JOSH ले सकते हैं सबस्टीवर के काम पर इt यहां पर उसमें पिर से लो है अपनी हर बार में सार्टो कर रहे मिला लुकःडद प्लेशमेन अफ मसकीटियर को अमने राइट सेंड में डाला है और उसकी रेंज की वज़े से उसने ईजी लिया्याइट स्केलेटन को मार दिया है लास्ट म मोमेंट त्मराइट इस crear अरदको का पुल है् अगर वो मोटार लुक अट दे प्लेस्मेंट और माइनर काईज माइनर और फायर बोल ने विजाड को टेक आउट कर लिया क्योंकि विजाड बहुत जादा एनोइंग काड और टॉप लेडर में सिर्फ देनिस्टो प्रो एक्स जो ऐसे प्लेयर है जो विजाड को यूज ले क्योंकि मस्कीटियर ही ऐसा काड़ है जो आपको यह मैच जीता के देंगी कभी-कभी आप देखेंगे इस गेम में प्रिडेटर दो से तीन मस्कीटियर एक साथ साइकल कर लेते हैं और इसीली मैच जीत जाते हैं यहां पर नाइट और स्पीर गोबिलिंस बहुत इसीली क्यान हो गया था इन मैच और डेमेच एडवेंटेच से हम यह मैच जीत जाएंगे देनिस्टो प्रो एक्स से चलते हैं नेस्ट गेम में फर्स्ट रिप्ले में हमारे अगेंश शायद को एक जैपनीज प्लेयर है जो की रेम राइडर ब्रीच स्पैम डेक खेल रहा है अग पिल्डन है जो जो कि रेम रजिएर को रोख सकती हमरे पास नो That कि स्ट्व उसके रेम र को पूष्ब्डेक कर सकती है यहां पिमने मोटर साइकल कर दी उसने जो है अपना इपना इन्फरनोड रेगन चल लिए कि इन्फरनोडैगल खेल कमारे मोटार पे लॉक हो गया और हमारी मोटार को एक भी शॉट नहीं मिला बट गाइस नाइट ने उसके लंबर जेक को इसली टेक डाउन कर दिया मस्कीटियर ने जो है इंफरनों ड्रेगन को स्नाइप कर लिया उसका पुशिया डेट है मस्कीटियर को हमने माइनर से सपोर्ट दिया गए इन मेचेश में आप देखोगी कि अधिकतर जो है प्रिडेक्टर दो से तीन मस्कीटियर साइकल करने की ट्राइ करते है दूम इसकी ट्रेकल कोने के ट्राइ करते है जिससे अब उनके ऊपर ट्रेशर बनाया चाह सके अगर आप मोटार डेक को फोलो करते है तो आपको पता होगा लास्ट कुछ मेटा में मोटार जो है बेट डेक चलती थी इसकेलेटन बेरल के नर्फ होने के बाग वो डेक यहां पर जो है नाइट इजीली टैंक कर रहा है इंफनो ड्रेगन के लिए इंफनो ड्रेगन डेट हो जाएगा यहां पर हमने अपनी मोटार लगई क्योंकि हम आइस घोलम को भी डेमेज नहीं देना चाहते है हमारे टावर पर आइधिंक यहां जो है जैप करना जाएगा अधरवाइस यह बैट और जो रेम राइडर काफी जादा डेमेज ले जाएंगे रेम राइडर ने ओल्मॉस्ट अल्मॉस्ट नहीं मस्कीटर को किल कर दिया अभी जो है जापनीस प्लियर आइडों नो इस नेम बट यह जो है अभी ब्रिजपेम वाला प्लियर ह आप जब भी ध्यान देना कि जब भी ब्रिजपेम प्लियर्स खेलते हैं वह हमेशा अपने इंफर्नो ड्रेगन को अगर अपन कोई साइकल डेक यूज कर रहे हैं लाइक मोटार साइकल हो गई या फिर माइनल वोल ब्रेकर साइकल हो गई या फिर जो है अपना जो बेट ड देखा हुगा जस पहले इस रीपले में कि अपोनेट ने जो स्नो बोल करके अपनी मस्कीटियर को पोईजन में धकेल किया उससे हमारी मस्कीटियर डेट होगी यह चोटे-चोटे प्लेज है जो आपको दियान रखने इस बार फिर से उसने मस्कीटियर पे जो पोईजन कर दिया हमने फाइर बोल यूज की क्योंकि हमें बहुत जादा विल्यू में रिटे चार अलिक्जर का नमर जेक तो अलिक्जर का बहुत साथा हमारी मस्कीटियर आगे चली जाएगे यूजिए पोईजन की वेल्यूं में भीस्टिया इसी रीजन से अभाण नंने पोईजन सालेक्क कर रहा था लेक्त पोईजन क्या नहीं है यहां पर हमने अपनी जो मस्कीटियर को नाइट से जो प्रिटर क्रोंट किया जैप लास्ट मोमेंट के गया जिससे रेम रैडर का चार्ज रूप गया रेम रैडर डैड है नमबर जैड डैड है मस्केटियर को बहुत साधा वेल्यू मिल गया है और गाइस हमारी मोटार हम दूसरी मोटरा साइकल कर सकता है अब हमारा नाइट डैड हुजगा अभी मोटरा साइकल करने की कोई भी वेल्यू हमें नहीं मिलेगी इसलिए हम थोड़ा वेट करते हैं इसलिए अपनेट इंफरनो ड्रेगन पेक में साइकल कर सकता है या फिर इस बार हमने इंफरनो ड्रेगन को जो हमारी स्विर गोबलिन स तर यह जो है वो अभी भी हमें कोई डैमेज नहीं देना चाहरा आइस गोलम ने टैंक किया मोटर के शॉट वर इस ही मिस्ट पोईजल उसने पोईजल मिस्किया एक मस्कीटर साइकल है हम अपनी दूसरी मस्कीटर साइकल कर सकते हैं क्योंकि आइस वीज आ रहा है उसका लं बेट्स के साइक सकते हैं फायर बोल टावर पे मोटर एक हिट शायद मस्कीटर का मिलेगा और 27 एच पे बस हमें एक जैप साइकल करना है इसी गेम होजागा तैस हाव प्रीडेटर विन दिस गेम गाईस मोटर बेस्ट टैक चलते हैं नेक्स गेम तो वी आर अगेंस ए फैन यह यूज कर रहे हैं रोल होग्स विद फ्लाइंग मशीन विद जैपीज विद रोल गोश्ट गाईस यह पूरी जो डेक यूज करने हैं बेस्ट अपने फायर बोल बेट डेक जो कि मैं आपको कहता रहता हूं आई थिंग हम यह माइनर यूज लेना पड़ेगा उसक जैपीज तीन इनिकजर के और उसमें भी उन्हाने स्प्रिट कर दिये तो यहां पर वर्थ इड नहीं था इसलिए हमने अपनी मॉर जो है मस्कीट रिसेइकल कर यूज का पोईजन बेट आउट हो चुका है उसके पास गाइस मेगा नाइट है मेगा नाइट को टेक आउट करने के हमार पास बस नाइट है नाइक टोरी स्पीर गोबिलिन से हमेशायदी पुष टेंक आउट करना होगा I think हम यह फायर बोल यूज करेंगे टाइंक मशीन के ऊपर इस डेक में कुरी डेक में सिर्फ एक अनोईंग कार्ड है फ्लाइं मशीन फ्लाइं मशीन के ऊपर ज पिर बस की इअर बैक करेंगे आप क्या करता हो रसलेक किः है यहांपर आप सकस्ति अपया फिस और शूर मिलेगा फिशयर में लिया मबिगे एक विर्ध और हमनर यूज frühamind ऊंबहों करने डेक हमारे इस पास किअट हो जयाएगी मेगा नाइट के लिए गाइस पूरा गेम प्लेन बना के चलना पड़ेगा तभी हमें गेम जीत पाएंगे उसके रोयल होंग्स के लिए हमारे पास अपनी मोटार है अगेन उसने अपने जैपीश स्पूर्ट कर दिया जैपीश के लिए हम अभी कुछ यूज नहीं कर रहे है और गाइस अपने यूज किया जैप हमने यूज किया अपने बैट्स इन दर राइट साइड वो जैपीश को थोड़ी दर टैंक करेंगे हमने मोटार लगएगे इस में अब मस्कीटी यूज नहीं पड़ी इस बार हम फायर बूल यूज नहीं ले रहे है क्योंकि जो है फ्लाइंग मेशिन को कोई भी चीज टैंक कर नहीं कर रहे है और मस्कीटी उसे पार टावर के साथ दो शोट्स में इसीली किल कर सकती है माइनर इन देफ्ट साइड टा नहीं है और मरपा सिर्फ मेगान इट को टैंक करने के लिए हमारा माइनर हमने एक और नाइट से एकल कर लेया तरसे बूल में नायट से तेंक कर देंगा राइट से नहीं में मैंने के साथ जना पड़ेगा आइ तिंक अम अपर मोटार भी लगाएंगे मोटार की यह वाली पोजिशन उनको रत नीपड़ेगी अगर हमें मोटा टैक से अक्षा परूम करना है तो यहाँ पर मस्कीटियर ने ओल्मोस उल्मोस फिशर्मन को टैक कर देगी इसके लिए टैक कर देगी यहां पर फिर से वही वाली मोटार प्रेस्मेंट जिससे दोनों टावाले से टाजट करेंगा अपने अपना पोईजन यूज ले लिया मेगन नाइट है जो मरने का नाम ही नहीं ले रहा है हमें अपने स्पीर को निस यूज लेने पड़ा है और लुक अएट ऑपोनेंट यहां पर हमसे डेमेज लीड में आगे हो चुका है पट मैं यहां पर मेंपर मैंना डाल दिया और स्पीर को टेंक करने के लिए पत उसने अपना जो है गोस्ट यूज ले लिया फिशर्म हमें अपने मस्केटर रिशाइल करने के बाएं नाइट साइगल करना पड़ा अधरवाइस वोयल वोस्ट बहुत साधा देमेग ले जाता यहां पर फिशर्मन पूल कर लिए हमारा नाइट को हमने डाल दिये है अपने बैट्स तेक देट फिशर मेन आउट यहां पर मिशाए फ्लाइंग मशिन को फायर बोल कर सकते हैं जैसा कि मैंने काता बहुत ज्यादा इरिटेटिक होती चली चाहरी है और यहां पर मिने स्पीर गोड़निस डाल दिये हैं पैट्स डाले हैं होक्स को टेक आउट कोने के लिए फुर्स से जो है कि मोटार लगा दिये हैं ताकि लैफ साइट वनलाओ अपने करने करना पड़ेगा जो है मेगा नाइट को और लुक अट गाइस जो मेगा नाइट को इसने पुल किया है लेफट साइड में फार बोल गी काफी अच्छी वेल्यू मिल गी क्योंकि इस बार दो जैपीस भी फार बुल हुए मस्कीटर अभी भी जिन्दा माइनर रोंद टावर अगें अगें डू मेगा नाइट जो है थोड़ी सी दिक्क्र देने वाला है फ्लाइंग मशीन और जो है अपन ने फिशर्मेन को फार बोल कर दिया है दू साइड दू ट्रोल हुँस में राइट में कनेक्ट हो गया है माइनर हमारा काफी ज्यादा चिप डेमेज दिरा आई थिंग हम फार बो साइकल करके ये गेम खतम करेंगे लाश्ट मोमेंट पे फार बोल फार बोल कनेक्टेट एट एट वे विन देगेम गाइस बिकास उफ यहां पे देखो यह वाला प्ले में अपनी लाइफ में फस्स टायम देखा ता और मुझे बहुत जबहा अच्छा लगा स्णोबोल से जो है होग रेटर को pushback करो bats डाल के counter करना मुझे पता था कि एक hit लेता है होग रेटर लेकिन गाइस अगर snowball से उसे pushback का देते है तो एक भी hit नहीं लेता है होग रेटर यह एक छोटी सी pro tip है अगर आप ध्यान देते हो यहाँ पर opponent अपनी mosquito को fireball कर दिया और लेफ्साइड में उसको ज़्यादे मिलेगे यहाँ फिर से मोटा लगे गाई मोटा की प्लेस्मेंट देखो बस तुम यह वाली मोटा की प्लेस्मेंट यहां पर हमने spear goblins डाल दिया है, knight डाला है, ताकि मस्कीटियर के लिए tank को एक भी hit नी मिला है, मस्कीटियर को और hog rider को अपने tower पर, this side of dead, log और left side side पर देखोगा है, इस हमारे miner ने उसको कितना जादा chip damage दिया, यहां पर हमने bats डाल दिया है, मस्कीटियर डाल दिया, एक भी chip damage दा मिले, और guys, इस game में हमें करना यही है, defend करना है, उसके hog rider को, और attack करना है, miner के साथ, यही एक छोटी सी tip है, इस बार हमने जो है, फिर से, मोटा की वोली placement, best placement है, middle of the map, three tiles from the king tower, यहां पर हमने snowball कर दी, predictive skeletons के उपर, इस बार हमारे पार सिफ bets हैं, उसे take out करने के लिए, आई थे, हमें spear goodness साथ जाना पड़ा है, spear goodness पर आ चुके हैं, left side side में mosquito अभी भी full HP पर है, so उसे काफी ज्यादा, elixir spend करना पड़ा, लोग की हैं, राइट side में, अब वो थोड़ा close आगी, अडेमिक में, फिर से मोटा लगाने पड़ेंगे, दोनों tower, जो है, hog grader को attack करेंगे, fireball चलता है, तो हमें कुछ और use करना पड़ेगा, हमने mosquito use की, mosquito की placement देखना, guys, अभी हमें left hand side में counter push की value देगी, उनने अपना knight use कर है, और खाली fireball के damage से वो जीत नहीं पाएगा, उसमें log use करते है, जो हमने, उसका ice golem आ रहा है, हमने right side बे अपने bats use कर लिए, bats easily counter कर लेंगे, hog grader का, इसलिए हमने bats ले लेते हैं, लेकिन उसने अपने ice spirit से counter किया, hog grader को अभी भी damage नहीं मिला, हमने hog, जो motor है, middle of the map place करी, और फिर से उसका hog grader आ रहा है, I think हमें snowball use लेने पड़ेगी, इस time last moment पर फिर से हमने hog grader को एक B8 नहीं दिया, predator इतना शांदार खेल रहा है, इस game में, क्या ही बताओ, मैं आजब motor player, I can understand these moves, really quick, और यहां पर फिर से motor लग जाएगी, motor फिर से hog grader को district करेगी, इस फिर को bleach डा पाएगे, क्योंकि opponent अपने hog grader use कर दिये, और अपन स्नोबोल करेंगे, टावर पे, तो मोटार से hog grader shot ले लेगा, इस बार हमने माइनर के साथ fireball और स्नोबोल कर दिये, easy game, spear goblins connect होए, easy game, okay, चलते हैं अपने last replay में against RG, RG guys, मोटार का दुश्मन, royal giant, अब हमें देखना हो कि इस match में predator कैसे royal giant को हराते है, royal giant को हराने के लिए आपको यह चीज़ ध्यान रखनी कि मस्कीटिर और knight को बहुत ज्यादा value मिलने चाहिए, अपनी मस्कीटिर को ज्यादा value दिला है, अगर मस्कीटिर ज्यादा value लेगी उतने ज्यादा chance है कि हम इस match में easily जीत पाए, उसका royal ghost आ रहा है, उसके लिए हमारा knight field पे, यहां हमें अपनी motor guys, motor की position देखना, right hand side पे हमने अपना zap कर दिया, और अपने bets यूज ले लिए है, अपने royal giant के ऊपर, जो motor और bets के साथ में हमने use किया है, minor 2, इसके लिए जो minor tank करेगा, bets को value मिलती, अब उसे 2 elixer के bets के लिए, जो क हमारा counter push में तो उसको 4 elixer का hunter डालना पड़ा है boys, और यहां पे हमने spear goblins और जो knight है, उससे easily easily उसके hunter को defend कर लेंगे, अब हमारी spear goblins हमें थोड़ा counter push value दे रहे थे, इसलिए उसे log use करना पड़ा, तो till now we are looking good in this match up, because right side में damage दो को 3180 tower पे बचा हुआ है, हमारा पास motor है, उ उसको अपनी musketeer को मारना है, तो उसको fireball करना पड़ेगा, साथ में lock करना पड़ेगा, जो कि बहुत ज़्याद है, fisherman थोड़ा सा दिक्कत दे सकता हमें इस game में, लेकिन after that fisherman nerve, जो कि season 18 उसके बाद fisherman की health काफी ज़्यादा reduce हो गई है, उसके बाद fisherman इतनी ज़्यादा value नही यूज लिया, but guys hunter ने bridge cross नहीं किया था, इस reason से हम को अपनी spirit goblins भी यूज लेने पड़े, यहाँ पर हम से थोड़ा से ज़्यादा और commitment करवा दिया, opponent ने, well played alpina, अब हमें आप minor use करना पड़ेगा, to tank for that, royal giant, royal ghost, sorry, royal ghost, सारे के नाम के अगर royal है, सारे royal family से विलोग करते है और यहाँ पर fisherman को हमने अपने fireball कर दी, अब देखो guys, अगर fireball और log कर दे हम, तो हम easily fisherman को मार सकता है, टेकिन 4 elixir का card पर सिरह में 4 elixir का card ही use लेना चाहिए, मतलब 4 से ज्यादा elixir, अकर 2 elixir, और different करेंगे, तो हमारे counter push का value नहीं मिलेगा, यहाँ पर हमने अपनी motor लगा फिर से motor लगा दी, so opponent यहाँ पर बहुत जादा irritate हो रहा हो, because हमरे cycle भी बहुत जादा fast है, second motor cycle करने के बाद, opponent अभी तक tower पर सिर्फ log chip के अलावा, कोई भी damage नहीं ले पाया, that's a good news for us, left side में हमने knight cycle कर गया for his royal ghost, right side में हमने spear goblins cycle कर दी है, अगर वो यहाँ पर log ना करता, तो हमें minor के साथ काफी जादा value मिल जाती, spear goblins की, nice hunter prediction by opponent, fisherman जो है knight को pull कर लेगा, bats जो है, fisherman को take out कर लेगे, हमने musketer पीछे cycle करी, क्योंकि उसने royal giant जो पीछे cycle करा, वो try कर रहा है कि वो 2 royal giant cycle करे, इसलिए हम क्या करेंगे, कि knight और musketer से push को defend करने के try करेंगे, और उसके पा और royal giant defend, I think जैसे ही ये motor dead होगी, वो second royal giant के साथ जाने के कोशिश करेगा, knight easily fisherman को ले जाएगा, royal ghost opponent ने use किया, I think हमें left lane में जाना चाहिए with that minor, but left hand side में, RG use ले लिया opponent ने, तो हम right side में जाएगे minor के साथ, last moment zap, और bats को take out कर लिया, यहां पे musketer ने fisherman को almost all that dead कर दिया है, left hand side म I think हमें motor जल से जल defensive पर लगानी पड़ेगी, right hand side पर royal ghost के लिए हमने use कर लिया है, knight यहां पर दूनों side से roll giant आ रहे है, middle of the map के motor लगेगी, दोनों side को distract कर लेगी, और guys वो zap, zap से सारे bats मर चुके हैं, left hand side में I think roll giant एक hit लेगा, एक hit से जादा नहीं ले पाएगा, fisherman ने musketer को pull कर लिया, left hand side में, अपना knight और bats जो है काफी value दे रहे है, minor chip कर रहा है, tower पर fireball at the last moment, take out कर लिया हमने उसके hunter को, I think फिर से एक और मोटा लग जाएगी defense में, इस बार हमने offense में लगा, यह last moment zap किया है, उसका जो है, royal giant dead है, एक hit मिल चुका है, tower पर and that's it boys, हम उससे match में काफी आगे निकल चुके है, इस बार जो है, fireball के साथ गये हम, लेकिन hunter एक कदम आगे निकल गया था, but हमारी musketer भी भी alive है, उसने hunter को take out कर लिया, यहां पर knight चलेंगे, knight royal host के लिए tank करेगा, pets यूज़ करेंगे, zap last moment, I think miner के साथ हम फिर से जाएगे, क्योंकि हमारे पास बहुत कुछ alive है, फिल्ड पे, उसका fisherman almost almost dead है, nice skeleton prediction, but last moment में हमने अपनी motor लगा दिया, royal giant direct through नहीं कर पाएगा, only lock chip, and that's how we win the game, नयों चलेंपे, make sure to hit that like and subscribe button, bye bye guys, see you in the next videos. झाल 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 झाल झाल